Collegium सिस्टम को लेकर मोदी सरकार और सुप्रीम कोर्ट लंबे वक्त से एक दूसरे के आमने सामने थे, लेकिन अब जल्द ही इस मामले का हल होता नजर आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट के सख्त तेवरों के बाद मोदी सरकार इस मामले पर बैकफुट पर आ गई है। सुप्रीम कोर्ट के दबाव के बाद केंद्र सरकार ने कहा है कि जजों की नियुक्ति पांच दिन में हो जाएगी। क्या है पूरी खबर, देखते हैं ये रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट में जजों की नियुक्ति पांच दिन में हो जाएगी, ये बात मोदी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट की नाराजगी के बाद कही है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट में जजों की नियुक्ति में हो रही देरी पर एडवोकेट एसोसिएशन बेंगलुरु ने एक याचिका दायर की थी, जिसकी सुनवाई आज हुई। इस दौरान केंद्र सरकार ने कोलेजियम सिस्टम पर हलफनामा दायर किया। हाईकोर्ट जजों के ट्रांसफर की सिफारिशों को मंजूरी देने में हो रही देरी पर सुप्रीम कोर्ट आज काफी सख्त नजर आया। कोर्ट ने सरकार से कहा कि ये बेहद गंभीर मामला है, हमें ऐसा स्टैंड लेने पर मजबूर ना करें जिससे परेशानी हो। इस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि पांच जजों की नियुक्ति के लिए कोलेजियम की सिफारिश को जल्द मंजूरी दी जाएगी। पांच दिन के अंदर जजों की नियुक्ति कर दी जाएगी। अब इस मामले की अगली सुनवाई तेरह फरवरी को होगी। सुप्रीम कोर्ट कोलेजियम ने तेरह दिसंबर को सरकार से पांच नामों की सिफारिश की थी। इनमें justice Pankaj Mithal, chief justice Rajasthan high court, justice Sanjay Karol, chief justice Patna high court, justice PV Sanjay Kumar, chief justice Manipur high court, Patna high court के जस्टिस एहसानुद्दीन अमानुल्लाह और इलाहाबाद हाईकोर्ट के जस्टिस मनोज मिश्रा का नाम शामिल था। सुनवाई के दौरान अटॉर्नी जनरल आर के वेंकटरमनी ने जस्टिस एस के कौल और ए एस ओका की बेंच को बताया कि पांच जजों की नियुक्ति का आदेश जल्द ही जारी होगा। सुप्रीम कोर्ट में जजों की सेशन स्ट्रेंथ सीजेआई समेत चौंतीस है। फिलहाल सत्ताईस जजों के साथ सुप्रीम कोर्ट काम कर रहा है। पांचों जजों की शपथ लेने के बाद ये संख्या बढ़कर बत्तीस हो जाएगी। db live की रिपोर्ट।